अब टाइम आ गया है कि हम लोग अपने कंप्यूटर में Python को डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें। इसकी प्रोसीजर काफ़ी सिंपल है, हम लोग देखेंगे स्टेप बाय स्टेप कि इसे कैसे करना है। तो विदाउट एनी फर्दर डिले चलते हैं अपने मनपसंद ब्राउजर पर एंड लेट्स गेट Python. अब यहाँ पर आपको सिंपली इतना सर्च करना है python dot O R G and enter press कर दीजिए, आप Python की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको डाउनलोड्स दिख रहा है, इस पर आप सिंपली हवर भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको लेटेस्ट वर्जन जो है Python का वो मिल जाएगा। ठीक है, सिंपल है। अब आप सिंपली इस पर क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पर अगर आपको कोई अदर वर्जन चाहिए तो आप लोग यहाँ पर ऑल रिलीजेस पर जा सकते हो, यहाँ पर भी आपको लेटेस्ट वर्जन का डाउनलोड ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमें डाउनलोड फॉर विंडोज़ दिख रहा है एंड अगर आप किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम पर हो तो अकॉर्डिंगली आपको ऑप्शन मिल रहे होंगे। ठीक है, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अदर रिलीजेस भी है, तो उनको आप लोग अकॉर्डिंगली डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो एनीवेज हम लोग यहाँ पर अपना Python जो है वो डाउनलोड कर चुके हैं। तो अब टाइम आ गया इसे इंस्टॉल करने का, तो हम इसे ओपन करेंगे and let's hit on run. अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो install Python ये बोल रहा है और आपको ना यहाँ पर ये इसको चेक करना है। ठीक है, make sure you check this one and install now पर हम लोग अभी क्लिक करते हैं। थोड़ा टाइम लेगा इंस्टॉल होने के लिए एंड then हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सेटअप वॉज सक्सेसफुल, तो इसे हम लोग क्लोज कर देते हैं। ठीक है, और इसे भी क्लोज कर देते हैं। या सो दैट्स फाइन। Python हम लोग डाउनलोड भी कर चुके हैं, इंस्टॉल भी कर चुके हैं। हम लोग यहाँ पर एक चीज़ और देखने वाले हैं, जब आप लोग Python को यहाँ पर डाउनलोड कर रहे हो तो एक और चीज़ आपको यहाँ पर मिलती है जो कि है I D L E, मतलब integrated development and learning environment. तो वो भी यहाँ पर आ चुकी है हमारे पास में, तो हम लोग ज़रा उधर चलते हैं। अब I D L E को ओपन कैसे करना है, तो आपको सिंपली I D L E को यहाँ पर सर्च करना है आपके कंप्यूटर में, आपको मिल जाएगा and then you just open it. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो I D L E है वो ओपन हो चुका है एंड हम लोग यहाँ पर अपना पहला या let's say zeroth Python program लिखते हैं। इतना सिंपल होगा जो आप लोग पढ़ करके ही समझ जाओगे कि यहाँ पे चल क्या रहा है। ठीक है, तो हम लोग इसे लिख लेते हैं, let's just write print and उसके बाद में यहाँ पर हम लोग ये ब्रैकेट्स दे देंगे। उसके बाद में डबल कोट्स के अंदर हम लोग यहाँ पर लिखेंगे हेलो फ्रॉम Gyanipandit, या दैट्स इट। तो यहाँ पर ये पढ़ कर के ही आपको समझ में आ रहा होगा कि हम लोग हेलो फ्रॉम Gyanipandit प्रिंट कर रहे हैं। It's very simple, right. अब जैसे ही मैं एंटर प्रेस कर दूंगा, यहाँ पर देखो हेलो फ्रॉम Gyanipandit प्रिंट हो रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ करके हम लोग कई सारे प्रोग्राम्स यहाँ पर Python में करने वाले हैं एंड I D L E में भी आप लोग यहाँ पर नई फाइल वगैरह बना सकते हो। ठीक है, you can make a new file और उसके बाद में इसी फाइल को आप लोग सेव कर लो with a dot P Y extension. ठीक है, डॉट पी वाई आपको एक्सटेंशन देना है और uh, यहाँ से आप लोग रन कर सकते हो देन। ठीक है, इट्स वेरी सिंपल। तो आप लोग इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो फॉर राइटिंग Python प्रोग्राम्स, बट हम लोग यहाँ पर एक कोड एडिटर डाउनलोड करने वाले आगे चल करके जो है विजुअल स्टूडियो कोड। तो आई होप कि यहाँ पर जो आपका डाउनलोड और इंस्टॉलेशन है Python का वो हो चुका होगा एंड इसी के साथ में हम लोग अभी आगे बढ़ते हैं।